दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थी गर्मी की इन छुट्टियों का मजे लीजिए गरम गरम लू के साथ। और इसी के साथ साथ मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपको यह कोर्स अवश्य करना चाहिए। राजस्थान में रहने वाले विद्यार्थी जो अभी टेंथ और ट्वेल्थ का exam देकर फ्री हुए हैं या फिर होने वाले हैं, उनको एक कंप्यूटर कोर्स अवश्य करना चाहिए जिसका नाम है RSCIT। इसकी full form Rajasthan state certificate in information technology. दोस्तों इसके अलावा बहुत सारे कंप्यूटर कोर्सेज मार्केट में आए हुए हैं। यह आजकल के विद्यार्थियों के लिए इतना जरूरी हो गया है जितना कि एक मोबाइल के अंदर जियो सिम। अब ये बात तो आपके दिमाग में जरूर आ रही होगी, RSCIT में ऐसा क्या है जो मैं इसी इसी के गुण गाए जा रहा हूँ। आप भी भविष्य के अंदर जरूर कंपटीशन का exam देंगे। अगर मैं कहूं कि अगर आपके पास RSCIT का सर्टिफिकेट नहीं है तो आप आने वाले किसी भी कंपटीशन के exam का फॉर्म फिल नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों कैसा लगेगा आपको? जी हाँ दोस्तों, यही सच है। RSCIT के बिना राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से आने वाली किसी भी भर्ती के अंदर आप फॉर्म फिल नहीं कर पाओगे। और वैसे भी आजकल कंप्यूटर हर फील्ड में अनिवार्य होता जा रहा है, तो इस गर्मी की छुट्टियों को बेकार में पंखे के नीचे सोकर बर्बाद न करें। तो फिर दोस्तों आपको ये भी बता देते हैं कि आपको RSCIT में क्या-क्या कुछ सीखने को मिलेगा। वैसे इसका सिलेबस होता है जो नॉर्मली बेसिक से थोड़ा सा ऊपर लेवल का होता है। इसमें एम एस ऑफिस के M S Word, M S PowerPoint, M S Excel, M S Access, यह कुछ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इसमें अनिवार्य होते हैं। और दोस्तों इसी के साथ साथ आपको इसमें सीखने को मिलेगा इंटरनेट, यानी कि जैसे कि ऑनलाइन बैंकिंग को कैसे यूज किया जाता है, ऑनलाइन रिचार्ज कैसे करते हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कैसे करते हैं, एक्स्ट्रा आपको सीखने को मिल जाएगा इसके अंदर। और इसका जो exam है वो आपके एडमिशन के लगभग तीन मंथ के बाद में हो जाता है। और exam के एक मंथ के बाद में आपको इस प्रकार का RSCIT का सर्टिफिकेट मिलता है जो कि VMOU के द्वारा आपको मिलता है, यानी, यानी कि वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ से। और दोस्तों exam के साथ साथ इसका एक प्रैक्टिकल भी होता है जो कि तीस नंबर का होता है। और दोस्तों जहां पर आप अपना एडमिशन लेंगे वहां पर आपको इस प्रकार की बुक मिलेगी। इसी बुक में से आपका सारा exam आता है। एग्जाम्स के अंदर मिलेंगे आपको मात्र पैंतीस क्वेश्चन, वो होता है सेवेंटी नंबर का, और प्रैक्टिकल होता है थर्टी नंबर, यानी कि टोटल वन हंड्रेड मार्क्स इसमें होते हैं। exam की आपको कोई चिंता नहीं है क्योंकि यह exam संडे वाले दिन होता है बारह से लेकर एक बजे तक। और इस कोर्स की फीस होती है वो होती है मात्र अट्ठाईस सौ पचास रुपये। अगर कोई सेंटर आपसे ज़्यादा ले रहा है तो आप बिल्कुल भी न दें। अगर आपको RSCIT के बारे में कुछ अदर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप RKCL dot in या फिर VMOU.in पर विजिट कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप मुझे कमेंट कर सकते हैं आपका कोई भी क्वेश्चन, मैं जरूर उसका आंसर दूंगा। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, अपना एक लाइक हमारे वीडियो को जरूर दीजिए और कंप्यूटर से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और ये बेल आइकॉन दिखाई दे रहा है इसे भी आप जरूर प्रेस करें। दोस्तों वीडियो को शेयर कर देना। Good bye.